नेपाल मां MBBS गर्नु भाय भनी MD गर्ना U.S. जानना को लागी कुन एक्जाम दिनु पर्ष बाइलेजी गुरुप तपैरला थावला नेपाल मां नर्सिंग गर्नु भाय मास्टर्स गर्ना U.S. जाननु पर्ष थावला इंजिनेरिंग आइटी यस्तो डिग्री हु नेपाल मा किनन न पड़ाउ एवरोप अमेरिका अस्टेलिया किनन न पड़ाउ कुन ही पनी एककु भैलेंट एक्जाम न दिकन मास्टर्स डिग्री पड़ना पाइन छा यहुट्याइक क्लास मा अमेरिका पड़ेको इस्ट्रियन और नेपाल पड़ेको इस्ट्रियन और यहुट्याइक क्लास मां मास्टर्स डिग्री पड़ना पाइन छा किना भने हम्रोग डिग्री चाएं इंटरनेशनली डिग्री हु इंटरनेशनली रिकोग्नाइज डिग्री हु ते सहीले गर्द आज हम्रो देश मा टोटल हेर्यो भने अशी हजार इंजिनेर हरू नेपाल मा उत्पादन भाईशागे का चान। तो मद्दे मलाय लाग्षा एप्रोक्सिमेटली 45,000 नेपाली इंजिनेर हरू विदेश मा चान। यो कारण तेही हो। इवन मेरो व्याज को साथियरू पनी more than 60% साथियरू विदेश मा चान। हमिले पास पड़ने बेला जागिर न पाये विदेश गाको होई न साथियरू। बेटर अपर्चुनिटी खजे रगाको हो। उनिहर को पड़ाए इंटरनेशनल रिकोग्नाइज थियो। इजीली उनिहरू बाहर जाना सकते। जो मिडल इस्ट तिर गाका चान। उनिहरू कामगारना गाये काहून। रा जो साथियरू इउरोप, अमेरिका, अस्ट्रेलिया, क्यानडा ये तिर गाका थिये। पढ़ना बनेर गाये। इसकलरशिप मा गाये पढ़ना बनेर रा तेताई बसे रा फरकेर आउने चलन। नेपाली इंजिनेरर को खासाई छाई न। तेले गर्दा खेरी आज यो देश का मोर देन 45,000 इंजिनेर विदेश माचान।